So Hello Everyone, आज हम इस वीडियो में NCL Research शेयर के बारे में बात करेंगे जो शेयर का प्राइज है 0.42 पैसे है और इस शेयर में वंडे में हमें जो है 4.55% तक की गिरावट देखने को मिली है आगे हम इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल के बारे में बात करेंगे उससे पहले इस शेयर के प्रीवियस रेटन्स को देखते हैं तो यहां पे वन मंद में जो शेयर उसमें 2.44% तक के हमें यहां रेटन्स देखने को मिले हैं और मैक्स में यह आल टाइम के यहां पे बात करें तो all time में जो share है उसने 86.71% तक के हमें यहाँ पे return negative जो है दिये हैं आगे हम इस share के bit quantity और ask quantity की बात करते हैं तो जो share का buying pressure है वो 4,266 है वहीं जो selling pressure है वो 5,334 है यानि कि इस share में buying pressure तो हमें जादा देखने को मिला है फिर भी जो हमारा selling pressure है वो buying pressure से यहाँ पे जादा है आगे इस share के resistance लेवल को देखते हैं तो यहाँ पे जो share है वो अपने resistance लेवल से तो काफी जादा दूरी पे है यानि कि जो share है वो अपने support लेवल के पास में है वैसे तो जो share है ये एक penny share है तो इसमें risk तो बना रहेगा लेकिन फिर भी इसमें गिरावट जादा को देखते हुए अगर आप इस share को sale करके profit book करना चाते हैं तो आप कर सकते हैं वन्ना आप इस share को अपने own risk में long term के perspective से hold करना चाहे तो आप इस share को long term के perspective से भी hold कर सकते हैं